जो पेपर सर्कुलेट हुआ है कितने जगह तक सर्कुलेट हुआ है जब ये हमको नहीं पता कहाँ तक पेपर गया होगा। अगर 1500 स्टूडेंट्स को पेपर मिला होगा वो 1500 15,000 तक जिन लोगों को रिप्लाई नहीं मिला था कौन से मार्क पे कौन से कॉलेज मिल सकता है लास्ट वीडियो में, क्योंकि कुछ कमेंट्स स्किप हो जाते हैं, आप कमेंट कर सकते हैं फिर से अपना मार्क और अपना AIR category के साथ। सभी को रिप्लाई देने का ट्राई करूंगा जितना हो सकता है रिप्लाई। कुछ स्किप होंगे तो फिर से दूसरे वीडियो में बता दूंगा, या आप हमारे टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पे हमसे जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं। आज का सबसे बड़ा सवाल, क्या आपको जस्टिस मिलेगा? Hello friends, this is Soumya Saraswat, second year MBBS student at SGMCH Puri. Today there and today there are a lot of questions which I will be answering to you. The possibilities of re-NEET or re-examination, the we will discuss about the Supreme Court verdict, the expected Odisha cutoff after Supreme Court verdict. We will discuss about SGS 640 plus में कितने स्टूडेंट्स है ये भी हम डिस्कस करेंगे एंड एंड तक हम डिस्कस करेंगे कि आपको अभी क्या करना चाहिए, दूसरी बार प्रिपरेशन करना चाहिए या वेट करना चाहिए या कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना चाहिए। सो, चलिए शुरू करते हैं। देखिए, हम डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बस एक ही चीज़ बोलना चाहूँगा कि वीडियो पे एक लाइक दबाइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि काउंसलिंग पास आ रहा है एंड ये channel fastest growing counselling channel है उड़ीसा का एंड आप इतना ट्रस्ट कर सकते हैं कि आपका काउंसलिंग ठीक से होगा अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। इस वीडियो में एक भी सेकंड आपको स्किप नहीं करना है, हो सकता है तो 1.5x में देखिए, लेकिन टोटली स्किप मत कीजिए। बहुत ही वाइटल इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। पहले हम जाते हैं कि डिस्कस करेंगे स्कैम के बारे में थोड़ा, आप लोग स्किप मत कीजिएगा, फिर से बोल रहा हूँ। हमारा जो ग्रुप है टेलीग्राम ग्रुप मेडजोन उड़ीसा के नाम से, वहाँ पे मैं हर दिन आपके आप लोगों के डिस्कशंस देखता हूँ एंड ये कंक्लूजन पे मैं आ चुका हूँ आप सारे लोगों के डिस्कशन देखकर कि आप लोग बहुत ही इनोसेंट है एंड बहुत ही भोले वाले हैं जो कोई भी एक चीज़ के इन्फ्लुएंस में आ जाते हैं। आप में से कितने लोगों ने स्कैम 1993 देखा है? अगर आपने नहीं देखा है तो आज ही उससे देख लीजिएगा। स्कैम 1993 में कौन विलेन था? हर्षद मेहता था विलेन। थोड़ा सोचिए और बताइए। अगर हर्षद मेहता का मर्डर हुआ था आप सभी को पता है, अगर वो विलेन होता तो आज उसके भाई को कैसे इंसाफ मिला, सुप्रीम कोर्ट से कैसे ग्रीन फ्लैग मिला? अब यह कुछ लोग बोलेंगे कि ये Soumya Saraswat क्या आज बोल रहा है, हर्षद मेहता के बारे में बोल रहा है और स्कैम 1993 में बोल रहा है, क्या ये पॉलिटिकल डिस्कशन कर रहा है? देखिए, मैं पॉलिटिकल डिस्कशन क्यों करूँगा आज, मुझे आप एक रीजन दे दिए, एक रीजन दे दीजिए पॉलिटिकल डिस्कशन का।
क्या अभी इलेक्शन चल रहा है कि मैं कोई पार्टी से पैसे खाकर आप लोगों को पॉलिटिकल डिस्कशन में घुसा रहा हूँ? क्या अभी आने वाले टाइम में कोई भी इलेक्शन है एक साल दो साल तक? आप लोग आज काउंसलिंग होगा, कल चले जाएंगे, काउंसलिंग कोचिंग करेंगे या जो भी सिलेक्ट होंगे मेडिकल कॉलेज में पढ़ेंगे। मुझे क्या आपको ये सब बताते हुए, क्योंकि आप अगर मुझे सब्सक्राइब किए हैं, 8.5 के सब्सक्राइबर का ट्रस्ट आज मुझ पर है। मुझे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी फील होता है कि जो सच है, जो आपको जानना चाहिए मेरे हिसाब से, मैं आपको वो इन्फॉर्मेशन दूँ। बाकी आपकी मर्जी, आप कितना समझेंगे कितना ना सम, कितना नहीं समझेंगे, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। सो स्कैम 1993 में आपको भी पता है हर्षद मेहता बस एक पपेट था एंड स्कैम कोई और कर रहा था हर्षद मेहता को लेकर, कौन कर रहा था ये भी आपको पता है। सेम आज हो रहा है एनटीए और गवर्नमेंट के बीच में। आपको क्या लगता है एनटीए ने इतना बड़ा स्कैम कर दिया? स्कैम का वैल्यू मैं आपको बताता हूँ। अगर एक बच्चे को उन्होंने ग्रेस दिया होगा या क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड किया होगा तो उनसे 10 लाख रुपीज़ मिनिमम लिया होगा। क्लियर कट पता चल रहा है कि 10,000 से 20,000 बच्चों के साथ ग्रेस वगैरह या पेपर लीक हुआ है। अगर आप 10 लाख मिनिमम लेके कैलकुलेट करें टू ट्वेंटी थाउजेंड बच्चों से, जो कि 10 लाख आपको six hundred thirty forty ten lakh उन्होंने सिक्स हंड्रेड फिफ्टी सिक्सटी के लिए लिया होगा, सेवन ट्वेंटी के लिए 35 लाख या ऐसा कुछ बड़ा अमाउंट लिया होगा। इसको अगर हम एवरेज मान के चले कि हर बच्चे से 10 लाख लिया हो और 20,000, जो कि 20,000 नहीं होगा मुझे पता है, 10-12,000 होगा, लेकिन मैं अमाउंट भी कम ले रहा हूँ, 35 लाख को 10,000 हम सबको करके ले रहा हूँ। सो एक रफ एस्टिमेशन पे हम अगर करें, सो 10 लाख इंटू 20,000, 2000 करोड़ का स्कैम आपको लगता है एनटीए कर लेगा बिना कोई बड़े लोगों के सपोर्ट के? आप क्या इतने इनोसेंट है कि आपको ये सब कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है? देखिए, आज हमारे ग्रुप में काफ़ी डिस्कशन चल रहा था कि इतना बड़ा स्कैम हो गया, इसकी गलती है उसकी गलती है। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि आप लोगों की कोई तो गलती नहीं है इतना बड़ा स्कैम में? क्या आप लोगों ने आपके लिए एक सही गवर्नमेंट चुना था? क्या आप लोगों ने जो गवर्नमेंट चुना था वहाँ पे एजुकेशन कैसा है, उस जो कैंडिडेट आप है आपका, आपने उसका एजुकेशन देखा था? जहाँ भी आप रहते हैं, जिस भी कैंडिडेट को आपने चुना है अपने लिए, क्या आपने एजुकेशन देखा था? या उस पार्टी से है, इस पार्टी से है, इस ये धर्म के नाम पे, क्या ये उसके नाम पे मैंने चुन लिया? अभी आप में से काफ़ी लोग बोलेंगे कि हमें 18 साल नहीं हुआ है, हम क्या आ, वोट डालेंगे। आपके पेरेंट्स लोगों ने तो वोट डाला होगा। ये स्कैम ऐसा नहीं है कि इस बार फर्स्ट हो गया है, मुझे पता है कि 2020 से ये स्कैम चलता आ रहा है, लेकिन लो नंबर पे हो रहा था, इस साल बहुत बड़े नंबर पे हुआ। लेकिन प्रूफ मेरे पास भी नहीं है कि हो रहा था। लेकिन अगर आप इन्फ्लेशन को देखें, रैंक इन्फ्लेशन और बढ़ती हुई कट ऑफ, कितने बच्चे दे रहे हैं और कितना बढ़ रहा है, क्वेश्चन पेपर का डिफिकल्टी, एक अच्छे टीचर के पास जाइए आप, एस्टेब्लिश टीचर के पास, वो आपको समझा देगा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। आज जब आउट ऑफ लिमिट हो गया है, आप सब मुंह खोल रहे हैं। और मैं आप, आपको आगे भी बताने वाला हूँ कि क्या जस्टिस और क्या चांसेस है आगे क्या कुछ होने के। और एक क्वेश्चन, मेरा जो पिछला वीडियो था उसमें मैंने अग्निवीर और फार्मर्स का प्रोटेस्ट के बारे में दिखाया था। आप लोगों में से कितने लोग उसके लिए कंसर्न हुए थे, कितने लोगों को बुरा लगा था, कितने लोगों ने अपने पेरेंट्स के साथ ये इशू डिस्कस किया था? और मुझे पता है 90% लोगों ने इग्नोर ही कर दिया होगा। जब आप किसी के प्रॉब्लम को इग्नोर कर सकते हैं तो आपका प्रॉब्लम आज क्यों एड्रेस किया जाएगा? आपको लगता है जो गवर्नमेंट उनके प्रॉब्लम दबा सकती है, आपका प्रॉब्लम क्यों सुनेगा? आप कौन होते हो? देखिए, जिस देश का पिल्लर को डिस्ट्रॉय किया जा सकता है आपको कोई जस्टिस नहीं मिलने वाला। आपको थोड़ा बुरा लग सकता है, लेकिन जब आप अपने गवर्नमेंट को चूज कर रहे हैं थोड़ा सही से कीजिएगा। मुझे कोई पॉलिटिकल एजेंडा नहीं है, मुझे कोई पैसा नहीं दे रहा है अभी इलेक्शन ख़त्म होने के बाद आ, आकर आपको पॉलिटिक्स के बारे में बोलने के लिए। लेकिन जो गलत है मैं बोलूँगा कि वो गलत है। हो सकता है वीडियो कॉल रिमूव हो जाए, दो दिन बाद मेरे चैनल से दो तीन वीडियो को रिमूव करने का ऊपर से प्रेशर आ जाए और रिमूव हो जाए। उससे पहले आप लोग ये वीडियो देख लेना और जितने लोगों को शेयर कर सकते हैं आप। अगर आज कुछ गलत हो रहा है तो मैं मुंह खोलूँगा और आपके लिए बोलूँगा। आज कल ऐसा हो सकता है कि एनटीए का जो डायरेक्टर है या सीनियर बॉडी पे जो है वो रिजाइन कर दे, उसके सर पे सारा ब्लेम डाल दे और जैसा स्कैम 1993 में हुआ था वैसा ही हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के ऊपर आते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि काउंसलिंग पे कोई स्टे नहीं लगेगा और एनटीए को कहा है कि आप लाकर इन्फॉर्मेशन दीजिए क्या हुआ है। कि मैं ट्रेंड को फॉलो कर रहा हूँ और क्या होगा आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले कोर्ट के वर्डिक्ट जो आया है कि काउंसलिंग पे कोई स्टे नहीं लगेगा और वो जो डॉक्यूमेंट एनटीए प्रोवाइड करेगा ट्रांसफ़र हिस्ट्री के बारे में, अगर ReEvaluation के लिए वर्डिक्ट आता है देन ऐसा होगा एनटीए अपना एक कमेटी बनाएगा जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा कमेटी, यूपीएससी या कुछ भी कमेटी होगा, वो आकर क्लीन चिट दे देगा कि बस 1500 या 1600 के साथ ये हुआ होगा वो हुआ होगा। 1500 1600 रैंक अगर आपका ऊपर भी उठा देंगे तो मुझे नहीं लगता दो तीन मार्क्स से ज़्यादा आपको काउंसलिंग में फ़र्क आएगा। एंड यही होने वाला है, ReEvaluation होता है। अब हम आते हैं ReNEET के बारे में। काफ़ी लोग ये बोल रहे हैं कि ReNEET नहीं होगा, हमें ReEvaluation चाहिए, हमारा रिजल्ट रीपब्लिश हो। जो पेपर सर्कुलेट हुआ है, कितने जगह तक सर्कुलेट हुआ है जब ये हमको नहीं पता, कहाँ तक पेपर गया होगा। अगर 1500 स्टूडेंट्स को पेपर मिला होगा, वो 1500 15,000 तक पेपर पहुंचा दिया होगा अपने दोस्तों के साथ शेयर करते करते। यह अभी हमको नहीं पता कितने लोगों को ग्रेस दिया गया, यह हमको नहीं पता। अभी सोर्सेस से ये इन्फॉर्मेशन मिल रहा है कि ओएमआर को चीर फाड़ दिया जा रहा है एनटीए के ऑफिस में। ये कितने दूर सही है ठीक से नहीं पता, लेकिन एनटीए है तो कुछ भी हो सकता है, ये आपको अच्छे से पता है। ये सब चीज़ें हो रही है। पुलिस ने पटना में अरेस्ट कर लिया है कुछ बच्चों को, फिर भी एनटीए अब भी एक्सप्लेनेशन दे रहा है, ऐसे लिख रहा है जिसमें कोई भी वैल्यूएबल पॉइंट नहीं है। तो आपको लगता है कि कोई भी सुप्रीम कोर्ट या कोई भी एक आकर डिसीजन बता दे कि ReEvaluation कर दे और आपका पेपर, आपका रैंक आपको ठीक से मिल जाएगा? मतलब इतना इनोसेंट आप कैसे हो रहे हो मुझे भी नहीं पता। जो बड़े बड़े टीचर है या बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर है उनके ऊपर क्या प्रेशर है कि वो डायरेक्टली ये सब नहीं कह सकते, वो नहीं कह सकते कि ये दोषी है, या मैं भी नहीं कह सकता कि समझ सकते हैं कौन दोषी है कौन नहीं है, मैं भी डायरेक्ट आकर नहीं कर सकता। तो वो एनटीए को टारगेट करेंगे। लेकिन ReEvaluation जो कर आप कह रहे हैं, आपको ReEvaluation से क्लियर कट बता रहा हूँ, कुछ भी नहीं मिलने वाला। आप बहुत इनोसेंट भोले वाले बन रहे हो, आपको लगता है फिर भी कोई आएगा मिराकल कर देगा, हमारे पेपर से हमको ठीक रैंक मिल जाएगा। अगर सिक्स थर्टी फाइव पे आपको घर में बैठना है, ReNEET नहीं देना है, आप घर में बैठिए, टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव तक वेट कीजिए। 2025 में कट ऑफ डेफिनेटली 700 प्लस जाएगा, क्योंकि ये 650 पे काम होकर भी कोई कुछ नहीं बोल रहा है। सो कट ऑफ डेफिनेटली 700 जा सकता है उड़ीसा का। सो, अगर आपको ReNEET नहीं देना है, ये सब करना है, आपका 630 आपने बहुत पढ़ लिया, अभी आपको नहीं पढ़ना है, आपका पेशेंस नहीं पा रहा है, तो आप बेहद नेक्स्ट साल के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं 700 टारगेट लेकर। उसमें मुझे कुछ नहीं कहने वाला। और ये जो फिजिक्स वाला एन वी सर, ये सब इतने पागल नहीं है कि वो ये खाली खाली में आकर बोल रहे हैं ReNEET के लिए, क्योंकि अभी एक सॉल्यूशन है, पेपर को ठीक से करवाया जाए एंड जो भी आ, पिछले बार में स्कैम हुआ है उसको देखा जाए, एड्रेस किया जाए, तभी आपको ठीक से एक रिजल्ट मिल सकता है। ReEvaluation में मुझे क्लियर कट कुछ भी नहीं दिख रहा है, क्योंकि ये जो स्कैम्स है सारे मैं ट्रेंड को बहुत अच्छे से जानता हूँ। ये स्कैम की नहीं बात कर रहा हूँ, स्कैम 1993 हो या कोई भी स्कैम हो, कैसा वो मैनिपुलेट किया जाता है, एक छोटे से आदमी के ऊपर सारा प्रेशर डाल के उसको दबा दिया जाता है, उसके नाम पर सारे स्कैम दबा दिया जाता है, और जो अफेक्ट होता है वो जनरल पब्लिक है। So ReNEET is the only solution. आप मानिए ना मानिए, अपना फ्यूचर अपना करियर आपके हाथ में है, आपको जो करना है कीजिए। Expected Odisha cut off after Supreme Court verdict. Cut off का मीनिंग समझिए। कट ऑफ का मतलब होता है कि जो सीट मिलता जा रहा हो आपको नीचे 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 मिलता जा रहा हो और कहीं पे कट हो जाए, वो उससे कहते हैं कट ऑफ। लेकिन आप लोगों ने क्या समझा है कि कट ऑफ एक मार्क है जहाँ से सीट मिलना स्टार्ट होता है। ऐसा प्रोसेस नहीं होता है। पहले आप प्रोसेस को समझिए, फिर आप कट ऑफ को समझ पाएंगे। सीट मिलना स्टार्ट हुआ सिक्स सेवन हंड्रेड ट्वेंटी से नीचे आता गया आता गया, जब कटिन कट ऑफ वोल्टेज जैसे आप जनरल सेमीकंडक्टर में पढ़े थे, एक कट ऑफ पे कट हो जाएगा, उसे कट ऑफ कहेंगे। सो, मुझे एक स्वीट स्पॉट लग रहा है 600 से 645 के बीच में कहीं पे एक भी मार्क कट ऑफ हो जाएगा एंड वहीं से सीट मिलना बंद हो जाएगा। So expected cut off for Odisha MBBS seat Odisha, so expected Odisha GMCH cut off for 2024 after Supreme Court verdict is 645 plus minus 5। ये मेरा ओपिनियन है, बाकी स्टेट रैंक आने के बाद कुछ डिसाइड कर सकते हैं। मेडजोन अभी मैं रीजन में देता हूँ कि क्या क्यों मैं इतना कट ऑफ एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। देखिए मेडजोन उड़ीसा हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो आप काफ़ी कुछ मिस कर रहे हैं। हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वहाँ पे उन्होंने क्या किया है कि सभी कोचिंग सेंटर के मार्क लाए और उनको ऐड करना स्टार्ट किया कि 600 प्लस कितने हैं और 650 प्लस कितने हैं। ये एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव था उन लोगों का कि उन्होंने लाया, उनको कैलकुलेट किया और निकाले कि 650 प्लस 750, 650 प्लस में 750 स्टूडेंट्स है और 600 प्लस में करीब 1200 से 1400 स्टूडेंट्स है। तो इस डेटा को अगर हम देखें तो हमारा कटअप बनता है 620 के आस। इससे काफ़ी लोगों को होप मिल रहा है, लेकिन प्रैक्टिकली बात करते हैं। देखिए स्कैम हुआ है, आप लोगों आप लोग बोलेंगे कि उड़ीसा में स्कैम नहीं हुआ है, उड़ीसा में तो कोई स्कैम नहीं हुआ। एक चीज़ बताऊंगा, जो स्कैम किए होंगे वो अपने आप आकर रिजल्ट पब्लिश कर लिए मान जाएंगे। और उड़ीसा इतना नीचे नहीं गिर गया है कि वो स्कैम रिजल्ट को खुल्लम खुला पब्लिश करे। सो, वो क्या होगा कि आप देखेंगे कि जब स्टेट रैंक लिस्ट आएगा, मेरे ओपिनियन में बस बोल रहा हूँ, ये अगर चेंज हो जाए तो मैं भी खुश होऊंगा कि आप भी, और आप भी खुश होंगे कि मेरा ओपिनियन आप लोगों में से काफ़ी लोगों ने पूछा था, मेरा ओपिनियन में मैं बता रहा हूँ कि 640 प्लस कट ऑफ रहने वाला है, क्योंकि जो काम किए हैं या कुछ भी किए हैं बाहर एग्जाम दे दिए होंगे और उड़ीसा डोमिसाइल के थ्रू चार सौ, दो सौ, चार सौ बच्चे आ जाएंगे स्टेट रैंक लिस्ट में और आपका कट ऑफ 645 के आसपास जाएगा, ये मुझे लग रहा है। लेकिन स्कैम पहली बार इतना बड़ा स्केल पे हुआ है, सो श्योर शॉट कुछ कह नहीं सकते। हो सकता है एक पॉसिबिलिटी है कि 620 कट ऑफ जा सकता है अगर स्कैम का इम्पैक्ट उड़ीसा पे नहीं आता है, जो कि मुझे काफ़ी कम चांस लग रहा है और ये मेरा बस ओपिनियन है। देखते हैं स्टेट रैंक आने पर क्या है। आपको क्या करना है, फिर से पढ़ाई करना है 620 प्लस या स्टेट रैंक लिस्ट के लिए वेट करना है या क्या करना है आपको, ये मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। पहले कुछ दूसरे सवाल डिस्कस कर लेते हैं जो आप लोगों ने पूछा है। Q to S Q upgradation, देखिए आप ए आई क्यू अगर फर्स्ट राउंड में लेते हैं, आपको एक छोटा सा मतलब आपका पसंदीदा कॉलेज नहीं मिलता है, फिर से आप स्टेट राउंड में पार्टिसिपेट करते हैं, स्टेट में आपको एक अच्छा सा कॉलेज मिल जाता है, तो आप बेहद उस कॉलेज से जाकर एक लेटर होता है, वो एक लेटर दे देते हैं, वो लेटर आप जाकर जो कॉलेज में आपका अपग्रेडेशन हुआ है, स्टेट कोटा हो या स्टेट कोटा से ऑल इंडिया हो, जिससे जहाँ भी हो आप जाकर वहाँ दे देंगे, आपका एडमिशन ट्रांसफ़र हो जाएगा, आपको जो कॉलेज मिलेगा। एंड काउंसलिंग के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ये प्रोसीजर पूरा आपको समझना होगा। हमारा एक बहुत एग्रेसिव मॉड्यूल रहता है काउंसलिंग का और 90% एक्यूरेसी के साथ हम हमने 2023 का काउंसलिंग किया है। सो इस साल भी अच्छे से करेंगे, ये पूरा भरोसा है। आप लोगों का भी हम पर भरोसा रखना होगा और डेफिनेटली इस साल भी हम अच्छे करेंगे, अच्छे प्रेडिक्शन। आप जो कॉलेज डिजर्व करते हैं अपने मार्क पर वो कैसे आपको मिलेगा, हम उस पर ज़रूर ही अपना एफर्ट्स देंगे। S G S and category cut off, देखिए एस जी एस वालों ने इतना रिक्वेस्ट किया, इतना रिक्वेस्ट किया कि मैं इसमें बता रहा हूँ, लेकिन एक दिन बाद ये वीडियो आ रहा है, अभी ट्यूसडे रात को हम मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, सो वेडनेसडे सुबह आएगा। वेडनेसडे के बाद थर्सडे एक दिन गैप लेकर फ्राइडे को फ्राइडे को कैटेगरी वाइज कट ऑफ का वीडियो आ जाएगा। अगर आप कैटेगरी एस जी एस कर रहा हूँ मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ, लेकिन अगर एस सी एस टी और दूसरे category green card E W S वगैरह आप चाहते हैं तो इस वीडियो पे आपको 60 लाइक्स देने होंगे, जो कि पता है मुझे आप कर देंगे। तो फ्राइडे पे वीडियो आ जाएगा, सारे कैटेगरी को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो S G S cut off क्या हो सकता है? S G S cut off मुझे लग रहा है कि इस बार 600 टू 608 के रेंज में फॉल करेगा, क्योंकि देखिए जो मार्क लास्ट टाइम था 539, अगर हम जनरल को 50 प्लस करें तो एस जी एस को भी 50 प्लस करके मैं सोच रहा था कि कट ऑफ आएगा, लेकिन जब रैंक को मैंने एनालिसिस किया तो कट ऑफ 608 के पास मिल रहा है मुझे, एंड 608 का 608 के पास SGS Cut Off मुझे आसपास लग रहा है, लेकिन स्कैम हुआ है तो इतना क्लियर कट नहीं बोल सकते। सो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 600 प्लस माइनस फाइव कट ऑफ जाएगा, लेकिन एग्जैक्टली बताओ तो 608 आ रहा है, घबराने की बात नहीं है, हो सकता है 590 भी चला जाए, क्योंकि एसजीएस के इतने बच्चे शायद मुझे नहीं लगता स्कैम में शामिल हुए होंगे, लेकिन इन्फ्लेशन तो हुआ है, 590 प्लस तो जाएगा, 600 प्लस माइनस फाइव को हम मान के चलेंगे अभी। Now coming to wait for counselling और ज्वाइन कोचिंग। देखिए आपने जितना भी मार्क स्कोर किया है अभी बस एक मंथ रुक रोक लीजिएगा अपने आप को। अगर आपका पढ़ने का मन भी हो रहा है तो आप बैठ के अपने आप पढ़ सकते हैं, अपने आप रिवीजन कर सकते हैं। एक महीने बाद काउंसलिंग ज्वाइन कर लेना। लेकिन मुझे लगता है कि इन्होंने स्टे काउंसलिंग पे कोई स्टे नहीं लगाया तो जल्दी जल्दी काउंसलिंग कर करवा लेंगे, ताकि सुप्रीम कोर्ट, ताकि एनटीए जो भी आकर बोले तब तक काउंसलिंग ख़त्म हो गया होगा और ये इस काम को अच्छे से एग्जीक्यूट कर लिया होगा और आपको जस्टिस नहीं मिलेगा। मुझे ये लगता है मोस्ट प्रोबेबल थिंग जो होगा। सो आप वेट कर लीजिए स्टेट रैंक स्टेट रैंक आने तक, एंड कोई भी कोचिंग ना ज्वाइन करे तो अच्छा है, हो सकता है अगर आपका सिलेक्शन हो जाए। सिक्स फोर्टी प्लस how many, देखिए अभी जो डेटा बता रहा है कि सेवन हंड्रेड फिफ्टी प्लस, लेकिन मुझे लगता है वन थाउजेंड या इलेवन हंड्रेड तक चला जाएगा जैसे जैसे स्टेट रैंक आएगा। न्यू सीट्स के बारे में काफ़ी इंक्वायरी हो रही है। डीएमईटी ने अभी तक जितना बताया है कि जाजपुर में हंड्रेड सीट्स ऐड हुए हैं, तो बाकी फुलबाणी और तालचर मुझे पॉसिबिलिटी नहीं लग रहा है। तालचर का तो मुझे बहुत कम चांस लग रहा है। और बाकी जो सीट्स बढ़ाए गए हैं डीएमईटी ने तो नहीं अभी तक बताया है, लेकिन अगर बताता है तो मैं वीडियो आएंगे, काफ़ी सारे वीडियो आएंगे, मैं उसमें बता दूंगा। अभी से आप इतना टेंशन मत लीजिए, बस हंड्रेड ही सीट बढ़ाए गए हैं ऑफिशियली अब है। बाकी चैनल वाले बहुत लोग बोलेंगे, मैं तलचर को टू थाउजेंड नाइनटीन से देखता आ रहा हूँ कि ये इस साल खुल जाएगा, इस साल खुल जाएगा, कभी नहीं खुला है। तो जब खुलेगा तभी जान पाओगे कि तलचर खुला है, तब तक के लिए नहीं खुला है। What should you do now? अभी आपको काउंसलिंग के लिए अपना डॉक्यूमेंट कलेक्ट करना है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना है, प्रिपेयर होना है काउंसलिंग के लिए। एंड जब भी जो भी डिसीजन लेंगे नेक्स्ट टाइम सोच समझ कर लीजिए। उड़ीसा का कट ऑफ नेक्स्ट ईयर अगर ये काम अकम्प्लिश्ड हो जाता है पूरा, हम लोग लगे हुए हम लोग लगे हुए हैं आपको जस्टिस दिलाने में, लेकिन मुझे तो पॉसिबिलिटी बहुत कम लग रहा है आज के Supreme Court Verdict सुनने के बाद। अगर ReNEET हो, नहीं होता है तो ReEvaluation में आपको एक दो हज़ार रैंक गिरा देंगे, जिससे आपको एक दो मार्क का कट ऑफ डिफरेंस आएगा। मुझे वैसा कुछ बहुत बड़ा होने वाला नहीं लग रहा है। अगर ये होता है तो नेक्स्ट ईयर क्या कट ऑफ होगा, क्या जा सकता है, सिक्स हंड्रेड एट, सिक्स हंड्रेड एट्टी होगा या सेवन हंड्रेड होगा, क्या होगा इंडिया में, क्या परिस्थिति होगा, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। अगर इस बार सच में उड़ीसा में कोई इस काम नहीं हो कि सिक्स हंड्रेड थर्टी ट्वेंटी तक कट ऑफ जाता है तो एक आश्वस्ति भरा न्यूज़ होगा हमारे लिए, बहुत ही खुशी का बात होगा। मैं चैन की नींद सो पाऊंगा अगर सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी से थर्टी कट ऑफ होता है। लेकिन दिल कह रहा है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी से थर्टी जाएगा, लेकिन दिमाग कह रहा है सिक्स हंड्रेड फोर्टी से नीचे नहीं जाएगा। बाकी आपको अभी अपना डॉक्यूमेंट्स रेडी करना है। सिक्स हंड्रेड प्लस किए हैं स्कोर तो आप काउंसलिंग में ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिएगा। इतना पैसा गया है तो एक हज़ार और चला जाएगा रजिस्ट्रेशन में, जाने दो। काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करो, रजिस्ट्रेशन के बिना मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आएगा, सो रजिस्ट्रेशन करो, देखो क्या रैंक आता है आपका स्टेट रैंक में, फिर स्टेट रैंक के बाद हम डिस्कस करेंगे। और कैटेगरी का वीडियो मैं डाल दूंगा, कॉलेज ऑल जीएमसीएच के बारे में वीडियो कंटिन्यू होगा, लेकिन मैं अभी नहीं डाल रहा हूं क्योंकि अभी कोई इंटरेस्टेड नहीं होगा जीएमसीएच के बारे में देखने के लिए। अभी सबको चाहिए तो बस एक एमबीबीएस सीट। मैं समझ सकता हूँ आप किस दौर से गुजर रहे हैं, लेकिन अभी और एक कंसर्न मुझे लग रहा है कि उड़ीसा में ओजेई ट्रांसफर से काउंसलिंग करता है या नहीं, क्योंकि गवर्नमेंट भी चेंज हो चुका है। एंड देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। और लास्ट में मैं इतना कहना चाहूँगा कि आज जिस वे में हम जा रहे हैं, आज जिस वे में हमारा नेशन जा रहा है, हमारा स्टेट जा रहा है, बस इतना कहना चाहूँगा कि विनाश काले विपरीत बुद्धि।